हेलो गाइस वेलकम बैक तो आर यूट्यूब चैनल टेरस गार्डिनिंग एट कुलकता तो गाइस दिस न्यू वीडियो आप शेयर विद्यू विद्यू है तो गाइस आज की इस नहीं वीडियो में आप लग साथ शेयर करने जा रहे हूं कि टोमाटो को कैसे ग्रो किया जात रहे हैं चैनल नवेंबर के बाइस नहीं को बढ़े हैं अब काफ बड़त है क्या था दो इसका वेली प्लांट के शेयर करने जा रहे हूं कि प arguments और इंचा जाल रही हैं कि टोमेटो के प्लान फेल्ली ने जारी है हैं तो प्लांट रहे हैं कि अअर बदक्ता कर ने चैनल य और यह जो वीडियो है यह अपडेट के साध है प्रेट और करेंगे तो चलिए अब इसके अर्म को मैं हम कलेट कर लेते हैं तो गाइज इसके सारे पल्प मैं निकाल के फिर मैं आप लोगों दिखाती हूं तो गाइज यह देखिए मैंने इसमें से सारे पल्प निकाल लिये हैं अब हम इसको एक कंटेनर में इसको प्रोग करेंगे तो चलिए कर लिये हैं और मैं इसमें मैंने कुछ बोल लिया ताकि हमारा जो पानी है इसमे इपणी डालें वचे से से देखिए इसमें मैंने अभी कोई फर्टिलाइजर वगेरा नहीं डाला है यह दम नॉर्मल गार्डन सॉयल है और मैंने यहां पे कुछ स्टोन्स लिए हैं ताकि हमारा जो यह कंटेनर है इसमें सारे जो मिटी अगर हम लोग डालेंगे ऐसे तो वह निकल जाएगा इसलिए मै देखिए मैं सारे इसमें स्टोन डाल देती हूँ आप यह से करके एक एक के उपर हमें यह बीच अलो जो है उसे सिर्फ छोड़ देना है इसको अब इसमें हम एक एक कर अपना सॉयल हम अपना डालेंगे अब जाएगा इसमें डाल लूँगी और इसमें थोरा सा मुझे फूरा फिल नहीं करना है इसको थोरा सा खाई रखेंगे थोरा सा इसमें डाल सके यहां पर और थोरा मिट्टी ना लेती हूँ हाँ हमे ऐसे परेंट कर लेते हूँ हो जाए है बस अब हमस्मेशत मैं त्यूंप कर लेँ आज़े है जैसे टैप कर रिचे घरेंगे बस अब हमें अपनेसीत को इसमें डाल लेते हैं चारव तरफ हम इसमें फैल आदेंगे सीत्स को यह जो प्लांट है नागाई इसको आप डिसंबर जनुवरी तक आप इसको लगा सकते हैं इसमें कोई प्राब्लम नहीं है आजाम से जर्मिनिट हो जाता है और बहुत जल्दी क्रो हो जाता है और मैं इसके दो-तीन बाद आपको जरूर अप्डेर दूंगी इसी वीडियो मे चारों तरफ इसको इसे फैला देते हैं अब इस तो गाइस मैंने अपने सारे सीद इसमें पूरिये चार तर फैला दिया है अब इसके उपर मैं इसमें एक एक ऐसी करके मिट्टी डाल देते हैं थोरा इसा लेयर में इसमें मिट्टी डाल देना है ज्यादा नहीं डालना है यह पूरा प्रदमी हो जाएगा इसलिए बस गाइस यह हो गया हमारा थोरा सा मिट्टी और दे देंगे बस अब हमें कुछ नहीं देना है तो हमारे इतना मिट्टी जिया है वह बच गया है आप करने साउन, बसमें बनों करणे से के ख में लड़ दाइर का पाई तो मुझा पर सब्सक्राइब शे से मंड़ में पानी देंगे, अगर और भी चान आफ से इसरीफप्ताइब पानी है पानी सौरा इसमें अच्छे से पानी डाल दिया है अब इसको एक साइड में रख देना है जहां पर हलकी दूप और हलकी चाह दोनों आती है एसे साइड में आपको इसमें इसको रखना है और इसको मैं दो तीन दिन बाद इसका मैं अपडेट दिखाऊंगी इसमें क्या अपडेट आया है और किसमें इतरी निकलें के नहीं दो दिन बाद मैं दिखाती हूँ तो गाईज यह देखिये है यह अपटेट है अपडेट ईएक्टैBox से दो दिनों के बाद उसके है और पर सबसी का है है तो यह बात कर देख सकते हैं और फिर दो दिन के बाद आपको दिखाती है इसमीं क्या आपडेट आया है तो गाइस देखिए यह अपडेट है सीडलिंग से तीन दिनों के बाद का और इसमें हमारा जो टोमेटो का प्लांट है वो थोड़ा सा बारा हुआ है और और भी टॉमाटो के प्लांस यहाँ पर निकल रहे हैं यह दिखिए मैं आप लोगों जूम करके दिखा रही हूँ यह दिखिए यहाँ पर और भी प्लांस निकल रहे हैं यहाँ पर यहाँ यहाँ अब मैं डे फोर मतलब मैं कल दिखाती हूँ कि कल का इसमें क्या व्यू है और यह व्यू है Siddling से तीन दिनों के बाद का अपडेट है तो आप आप लोगों को इसके 4 दिनों के अपडेट मैं दिखाती। जिसमें क्या अपडेट आाया है आजको आप देख लिए हमारा टोमेटो का प्लांट काफी धोरा बारा हो चुका है तो खाइंग है तो गाइजs अब दिखाती हूं मैं आप दोगों 4 दिन के बाद का एपडेटareth है काईख यह अपटीट मैं आप दिखा की और और भी सिद्क गर्णनेट्यान्पता है दिखे है अब लो theory को जूम कर दिखा यहां पर देख सकते हैं यहां पर कुछ सीज यहां पर जमनीट हो रही हैं तो मैट के प्लांट से थोड़े बारे हो चुके हैं बहुत अची से बारे हैं और अपकी प्लांट अगर इतने बारे हो जाए तो आप लोगों को एक बात का ध्यान रखना है कि आपके मिट्टी है टोमैटो प्लांट की हमारी सोयल है इसकी यह कभी भी सूखी नहीं पनी चाहिए और इसमें हम लोगों को पानी डालते रहना है और इसको हलकी सनलाइट में रखना है ज्यादा सनलाइट में और अगर यह और भी भरी हो जाए जैसे मैंने यह जैसे मेरा यह वाला जो प्लान्ट है इसमें मैं दिन के पाट 6 घंटे तक मैं पूरा दुर लगाती हूं और मेरे अपने इसको टेयरिस में रखा है तो हैंपे मैं पूरी दिन धूप लगती यह बहुत अगर आपके घर में टोमेटो को प्लांट है तो इसमें आप दिन भर धूप लगाना है और अगर आपने बालकोनी में रखा है तोहां पर तीन चार घंटे दूप लगते तो वह बहुत अच्छा है निकिन अगर इसमें दिन भर धूप लगे और दम डायरेक्ट सनलाइट आत अभी के लिए इसको आप दो तीन मधें थाननिगट को दूप लेएं तो इसको जादा बाद इसमें पंडेट को तो मैं बढमाटों सिद्लिंग से फाइज दिनों के बाद का और अभी हमारा पौधा काफी अच्छा बढ़ा हो गया है और इसमें दूसरे पत्ते भी आने लगे हैं और ये फाइव दिनों का अपडेट है यह अब देट है 5 दिनों का हमारा और इसने बहुत अच्छे आप पेर बहर चुका है और इसमें और भी कुछ सीथ जहां पर जर्मिन्ट हो रही है देखिए कि अब देख सकते हैं अब पे और भी सीथ जहां पर जर्मिन्हेप हो रही है यह अपडेट रहा फाइफ दिनों का अब मैं आपको इसके दूसरे वाले मुलब छे दिनों के बाद इसका क्या रिजल्ट आता है वो मैं आपको दिखाती हूँ हेलो गाइज यह अपडेट है सीडलिंग से छे दिनों बात का और यहाँ पे हमारे ट्री बरे हो चुके और इसमें से दूसरे पते भी आना स्टार्ट हो गए यह देखिए इसका सेकेंड लीफ आ चुका है यह देखिए इसका सेकेंड लीफ आ चुका है सब में से ही निकल गया है और आपे दो तीन सीज यहाँ पे जर्मिनिट करने हैं यह देखिए यह प्डेट छयदिनों को बात का सीज लिंग से तो गया यह देखाए यह आप डेट चयदिनो को बात है कि इसमें 7 days के बाद क्या इसमें result आता है 7 days के अपडेट के बाद आज का अपडेट 6 दिन के बाद का तो guys यह अपडेट है seedling से 7 days के बाद का आपको जो मैं यहाँ पर update दिखा रही हूँ यह seedling से साथ दिनों के बाद का update है और यहाँ पर हमारे जिए इस अच्छे से आपर बरे हो रहे हैं और एहाँ पर दूसरा पत्त भी आ रहा है यह देखिएं इसका ग्रोध बहुत ही अच्छा रहा है और इसको दूसरे पत्त आने में करीबन 14 दिन लगते हैं लेकिन मेरे प्लांट में सेवन डेज में ही दूसरा जो पता होता है वो निकल चुका है यह देखिया है बहुत ही अच्छे सीद से सीद्स थे जो मैंने यहां ग्रो किये थे अब मैं दिखाती हूँ एट दिनों के बाद का रिजल्ट इसमें क्या अपडेट आता है तो दिखाती हूँ एट दिनों के बाद का रिजल्ट तो गाईज यह अपडेट है सीद्स से एट देज के बाद का और यह अब हमारा ट्री बहुत ही अच्छे से बारा यह देखिया आ और यहाँ पे कुछ और सीद यहाँ पे जर्मिनेट हो रहे हैं यह अपडेट है एट दिनों के बाद का सीडलिंग से काफी अच्छा हमारा प्लांट यहाँ पे ग्रो कर रहा है अब मैं दिखाती हूँ इसके नौ दिनों के बाद का डेजल्ट क्या आता है गाइस देख लिजिए यह सीडलिंग से आठ दिनों के बाद का अपडेट यहाँ पे हमारा ट्री काफी बढ़ा हो चुका है तो गाइस यह अपडेट है सीडलिंग से नाइन डेज के बाद का यहाँ पे हमारा ट्रोमेटो का ट्री काफी अच्छा से बढ़ गया है हैं यहां पहु कर रहा है हमारे ट्रमाटे का Johnson के आप देख सकते हैं यह सीदलीνगma ना-दिन के बाद का update है अभ दिखाते हूं गाई इसमें 10 डेस के बाद की आपधे आता है यह रहा सेदलींग से इंदलींगो के 9 दिनों के बाद का face 2019 सो गाई है यह यह तो गये तो आज आज ही द देखर अपडेट कर देखरा देखर मैं इस वीडियो को अप्लोट करती हूं क्योंकि अगर मैं इसके पूरे जब इसमें टोमैटो आएंगे तब मैं अगर इस वीडियो को करूंगी तो बहुत टाइम लग जाएगा और अभी मैं इस वीडियो को मैं अप्लोड कर रही हूं इसलिए ताकि आप भी मेरे वीडियो को देखकर टोमैटो प्रांट लगा सके और हमारा वीडियो अपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को जाएद जाएदा शेयर करें और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें चैनल में अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें तो गाइस मिलते हैं इसके पार टूमे मैं इसकी पार्ट वी लेकर आऊंगी नेकिन अभी मैं इसको जल्दी से अप लोत कर देती हूं यूटूब चैनल पे अपने वाइस क्योंकि अब आप लोड इस ले कर रही हूं कि अगर जादा टाइम अगर लगे तो फिर हो सकता है कि मार्च भी आ जाएंगे इसमें टोमैटो आते हैं तो फिर बहुत टाइम लग जाएगा फिर आप लोग भी टोमैटो ब्रोने कर पाऊगे इसलिए मैं इसको भी अप्लोड कर दे रही हूं ताकि आप लोग अच्छे से न हमारा गार्डिनिंग टोर का वीडियो चैनल पर आ जाएगा दो तीन दिन के बाद तो गाइस मिलते हैं इसके नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और और चैनल में अगर आपका इस नए हो तो जरूर हमेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए बाइ हुआ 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 है